आज हम बना रहे हैं मसालेदार चिवड़ा, या आप इसे भड़ंग भी बोल सकते हैं। काफ़ी तीखी, मीठी, चटपटी भी ये खाने में लगती है। आप देख सकते हैं कि हर एक दाने के ऊपर मसाला कोट हो चुका है। टेस्ट इसका इतना ज़्यादा अच्छा है कि मानो किसी बड़ी फरसान शॉप से ही आपने ये चिवड़ा खरीद के लाया हो। मैंने एक कढ़ाई रखी है, हेवी तले की कढ़ाई है। कढ़ाई में ऑयल, घी कुछ नहीं डालना है, सिर्फ कढ़ाई को गर्म कर लिया है। और मैंने यहाँ लिया है ये मुरमुरा। आप इस ये अलग अलग शेप का आता है, आप थोड़ा मोटा वाला आता है ना वो भी ले सकते हो या ऐसा भी ले सकते हो। इसका क्रिस्पीनेस बढ़ाने के लिए आप सूखी कढ़ाई में बस इसे गर्म ज़रूर कर लीजिए। अब ये भले ही आपको क्वांटिटी में ज़्यादा दिख रहा है क्योंकि ये हल्का होता है, लेकिन अगर मैं वज़न की बात करूँ तो ये पूरा 250 ग्राम्स जितना हमारा मुरमुरा है। अब सेम कढ़ाई में मैंने तेल लिया है और मेजरिंग कप है फ्रेंड्स, देखिए आधा कप जितना हम यहाँ पे ऑयल यूज़ कर रहे हैं। तो ऑयल यहाँ पे गर्म हो चुका है और यहाँ मैं ले रही हूँ मूंगफली। सेम कप से नापकर आधा कप जितनी आपने मूंगफली लेनी है। हर चीज़ का प्रपोर्शन मैंने बताया है ताकि आपके चिवड़ा में कोई भी चीज़ कम या ज़्यादा ना हो। बिल्कुल परफेक्ट प्रपोर्शन, बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट भी आएगा और बढ़िया क्रिस्पी भी बनेगा। मूंगफली भी देखिए यहाँ पे चटक चुकी है और मैं इसे भी निकाल लेती हूँ। अब यहाँ मैं इसी तेल में तल रही हूँ कॉर्नफ्लेक्स। अब इसका रेशो आप कम ज़्यादा कर सकते हो, किसी किसी को ये बहुत अच्छे लगते हैं, किसी को नहीं भी पसंद है या नहीं यूज़ किया तो भी चलेगा। तो ये मैंने लगभग थ्री फोर्थ कप के आसपास लिए हैं, थोड़ा थोड़ा करके हम इसे भी तल के अलग निकाल लेंगे। आज के हमारे चिवड़ा के फ्लेवर को हम गार्लिक फ्लेवर में बनाने वाले हैं, इसलिए मैंने लहसुन को पहले ही छील लिया था। छोटे बड़े टुकड़े मैंने इसके करके रखे हैं। छिलका भी अगर आ जाए ना साथ में तो कोई प्रॉब्लम नहीं। तो ये हम वन फोर्थ कप जितना लहसुन ले रहे हैं और इसे बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक हमने फ्राई करना है। अब लहसुन का जो सारा फ्लेवर है ना इस ऑयल में उतर के आ जाएगा। और जो हमने आधा कप जितना ऑयल लिया था ना, ये ऑयल भी पूरा यूज़ हो जाता है ये चिवड़ा बनाने की प्रोसेस में। अगर आप इसमें प्याज यूज़ करना चाहते हो तो दो मीडियम साइज़ के प्याज लंबे टुकड़ों में काटे हुए आप यूज़ कर सकते हो और इसे भी हम बिल्कुल गोल्डन फ्राई कर लेंगे। अगर आपके मन में ये डाउट है कि ये दोनों चीज़ें यूज़ करने से क्या हमारा चिवड़ा नरम पड़ जाएगा, तो बिल्कुल भी नहीं। इसे आप किसी अलग प्लेट में निकालो, जैसे इसको हवा लगेगी ना बाहर की तो ये बिल्कुल ही क्रिस्पी हो जाता है। सिर्फ लहसुन और प्याज तलते टाइम आपको तेल अच्छा गर्म चाहिए और इसकी फ्राइंग आपने मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही करनी है, क्योंकि अगर आप इसको स्लो फ्लेम पर तलते रहें तो ये अपने अंदर ऑयल को ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेगा। अब यहाँ मैं ले रही हूँ ये है सूखा कोकोनट, जिसके हमने यहाँ पे ऐसे स्लाइस कर लिए हैं। ये भी आधा कप, इसे भी आप थोड़ा सा गोल्डन होने तक भून लीजिए। अब इस बचे तेल के अंदर मैं ले रही हूँ ये फुटाना दाल वन फोर्थ कप जितनी, ऑप्शनल है, अच्छी लगती है चिवड़ा में, इसलिए क्वांटिटी मैंने थोड़ी सी रखी है वन फोर्थ कप जितनी। ये ऑलरेडी रोस्टेड होती है पर तब भी हम इसे थोड़ा फ्राई कर रहे हैं और इसी के साथ हम इसमें डाल देते हैं करी पत्ता।
भाई करी पत्ता का तो स्वाद ही क्या कहें, हर चिवड़ा में चार चांद लगा देता है। अब देखिए ये भी बिल्कुल क्रिस्पी फ्राई हो चुका है, इसे भी निकाल लेते हैं। अब हमें बनाना है मसाला। बाहर से आपको मसाला नहीं लाना है, घर पे ही प्रिपेयर करेंगे। मिक्सी का जार लेना है। शुरुआत करेंगे शुगर के साथ, क्योंकि चिवड़ा जो हमारा बनने वाला है तीखा मीठा चटपटा, इसके लिए हमने ली है टू टेबलस्पून जितनी चीनी, वन टेबलस्पून जितना रॉक सॉल्ट यानी कि पिंक सॉल्ट या काला नमक, जो हम नॉर्मल खाने में यूज़ करते हैं सफ़ेद नमक, वो हमने लिया है हाफ टेबलस्पून जितना। जीरा पाउडर हम यहाँ ले रहे हैं वन टेबलस्पून। आपको शायद लग रहा होगा कि जितना मुरमुरा है उसकी क्वांटिटी में कहीं मसाला ज़्यादा ना हो जाए, बट मैंने आपको पहले ही कहा था कि अगर आप मुरमुरा के हर दाने के ऊपर कोटिंग चाहते हैं तो इस चिवड़ा में मसाला थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा। आप कम भी यूज़ कर सकते हो, चॉइस आपकी है। ये मसाला तो बन जाने दो, बचा हुआ मसाला स्टोर करके रखा जा सकता है। वन टेबलस्पून जितना ये धनिया पाउडर भी मैंने डाल दिया। हाफ टेबलस्पून से थोड़ा सा कम है ये है आमचूर का पाउडर। हाफ टेबलस्पून से ज़रा सी कम हल्दी पाउडर यूज़ कर रहे हैं। हाफ टेबलस्पून जितना गरम मसाला पाउडर जो आप घर में यूज़ करते हो। वन एंड हाफ टेबलस्पून जितनी सौंफ, ये कच्ची सौंफ है। और ये मैं ले रही हूँ काश्मीरी रेड चिली पाउडर एक टेबलस्पून जितनी। देखिए चिली का पाउडर इसमें ज़्यादा नहीं है, लेकिन इसमें ना जो बाकी मसाले जैसे जीरा का पाउडर ज़्यादा है, थोड़ा धनिया ज़्यादा है, सौंफ है, मसाला की क्वांटिटी पीसने के बाद आपको ज़्यादा ही लगेगी, पर आप देख देख के डालो। मेरे हिसाब से तो ये पूरा मसाला सही है, बढ़िया टेस्ट आता है। तो अब मुरमुरा के अंदर ये जो तली हुई चीज़ें हमने डाली थी, पहले आप इसे मिक्स कर लीजिए। और यहाँ देखिए जो प्याज हमने तल के रखा था क्रिस्पी हो गया ना, तो ये ऊपर से डाल देते हैं। प्याज लहसुन भी आ गया। अब हम इसमें ऐड करते जाएंगे मसाला। देख देख के ऐड करो जैसे जैसे लग रहा है। तो जितना मसाला हमने बनाया था उसमें से आधा तो मैं डाल चुकी हूँ। इसको हमें मिक्स करना है। अगर आपको लगता है कि ये कोट नहीं हो रहा है, इसका मतलब क्या है कि आपके चिवड़ा के अंदर तेल कम है। तेल कम होने की वजह से सारा मसाला नीचे ही बैठ जा रहा है, वो मुरमुरा को चिपक नहीं रहा। तो इस केस में क्या कर सकते हो आप, थोड़ा सा तेल आप दोबारा गर्म कर लीजिए, सिर्फ तेल, और गर्म किया हुआ तेल इसके ऊपर से थोड़ा थोड़ा डाल दीजिए, फिर कोटिंग बैठ जाएगी। पूरे चिवड़ा को हमने बनाया था आधा कप तेल यूज़ करके, लेकिन मेरे साथ भी ऐसा हुआ, कोटिंग सही से नहीं लग रही थी, तो मैंने दोबारा से दो टेबलस्पून जितना तेल गरम करके ऊपर से डाल दिया था। तब जाके इसको प्रॉपर कलर बैठा और कोटिंग सही आ गई। और एक बार आपको मसाला भी दिखा देती हूँ, लगभग आधा चम्मच एक चम्मच मसाला बच गया होगा। और बड़ा ही लुकिंग में शानदार, खाने में बढ़िया टेस्टी चिवड़ा बनके तैयार है। क्रिस्पी तो है ही, गार्लिक फ्लेवर का चटपटा चिवड़ा बनके तैयार है। आपको ये रेसिपी हमारी आज की कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।